हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 11, जो कि Platform vol 2 का Bihar daroga mains के लिए चलाया जा रहा है। 1 से 10 तक ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर अभी आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ, बहुत लोगों का इशूज था मैथ्स और रीजनिंग का क्वेश्चन। तो मैथ्स और रीजनिंग का जो क्वेश्चन है मैं एक वीडियो में कंप्लीट करवा दूंगा, 1 से 5 तक, फिर 5 से 10 तक, ऐसे 3-4 वीडियो लेके आ जाऊंगा, उसमें आपका सारा मैथ्स और रीजनिंग का जो पोर्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा। साथ ही साथ हिंदी का जो आप लोगों का क्यूरीज था वो खत्म हो चुका है, हिंदी के वीडियोज ऑलरेडी अपलोडेड है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको आपके लिए हिस्ट्री का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, ज्योग्राफी, इंडियन पॉलिटी, ये सारे सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं वो एक कलेक्शन आप लोगों के लिए डला हुआ है। अगर अभी तक आप नहीं देखें तो वो जाके देख लीजिए, उससे आप लोगों को काफ़ी सहायता मिलेगा। चलिए अब बढ़ते हैं अपने आगे क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ग्रेट ग्रेनरी। ठीक है, यानी किसको हम लोग बोलते हैं? अन्नागार को। ठीक है, ग्रेट ग्रेनरी का मतलब होता है जहां अनाज भंडारण रखा जाता है उसको ग्रेट ग्रैनरी बोला जाता है। ठीक है, मोहनजोदड़ो से याद रखिएगा कि मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला। ठीक है, क्या होता है? मृतकों का टीला। साथ ही साथ मोहनजोदड़ो से एक चीज और याद रखिएगा, इसका जो उत्खनन हुआ था वो हुआ था 1922 ईस्वी में जॉन मार्शल की अध्यक्षता में राखल दास बनर्जी के द्वारा इसका उत्खनन किया गया था। कभी कभी यह भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इसका प्रेजेंट में लोकेशन क्या है, तो अभी वर्तमान में ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंध नदी के किनारे, सिंधु नदी के किनारे स्थित है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा question number second. Question number second कह रहा है कि सभी संस्कार बेधर्मा है, आप प्रमाद के साथ अपने मोक्ष का संपादन करें, इन वचनों का श्रेय किसे जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बुद्ध, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, महात्मा बुद्ध ने जब अपने शिष्यों को जब अंतिम उपदेश दे रहे थे तब उन्होंने ये पंक्तियों का यूज किया था, तो इसलिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा महात्मा बुद्ध। ठीक है, बेधर्मा का मतलब क्या होता है? बेधर्मा का मतलब होता है नष्ट होने वाला, मतलब सभी संसार जो है वो क्या है? नष्ट होने वाला है। ठीक है, गौतम बुद्ध से एक और चीज याद रखिएगा कि गौतम बुद्ध ने एक और चीज कहा था जो एग्जाम में पूछा जाता है, वो है अपना दीपक स्वयं बनो। तो ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि अपना दीपक स्वयं बनो किसने कहा है, तो वो है गौतम बुद्ध। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number third. Question number third कह रहा है कि गंधार मूर्ति कला की सर्वोत्तम कृतियां कब प्रकट हुई हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कुषाण काल में। गंधार कला से याद रखिएगा कि गंधार कला को हिंदी यूनानी कला भी कहा जाता है। ठीक है, गंधार कला का एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है तपस्या में लीन भगवान बुद्ध की प्रतिमा है, वो गंधार शैली का ही उदाहरण है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह ने सिजदा के ईरानी रिवाज को समाप्त किया? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी शाहजहां, ठीक है। और सिजदा शुरू किसे शुरू किसने करवाया था? शुरू करवाया था बलबन ने, ठीक है। सिजदा और साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा, पाबोस, ठीक है। सिजदा और पाबोस दोनों प्रथा का को स्टार्ट करवाया था बलबन ने और सिजदा को खत्म करवाया था शाहजहां ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five कह रहा है इनमें से किसे आंध्र भोज भी कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है कृष्णदेव राय, ठीक है। कृष्णदेव राय कौन थे? विजयनगर साम्राज्य का शासक था, ठीक है। कृष्णदेव राय से याद रखिएगा कि इसे आंध्र भोज के साथ साथ आंध्र अभिनव भी कहा जाता है, ठीक है, या फिर आंध्र पितामह कहा जाता है। तो आंध्र अभिनव, आंध्र भोज या आंध्र पितामह सब कहा जाता है किसको? कृष्णदेव राय को। अगला क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है निम्नलिखित मुगल सम्राटों में निर्माताओं का राजकुमार यानी प्रिंस ऑफ बिल्डर्स कौन कहलाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा शाहजहां, ठीक है। शाहजहां के ही शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता था, ठीक है। और स्थापत्य कला के प्रति इतना ज्यादा शाहजहां का प्रेम था, इसी के कारण शाहजहां को क्या बोला जाता था? निर्माताओं का राजकुमार बोला जाता था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है ससगनी सिक्का किसके शासनकाल में प्रचलित हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक, यानी ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक से एक चीज याद रखिएगा कि ये साथ ही साथ ये अधा और बिख, अधा और बिख और एक और याद रखिएगा ससगनी, अधा बिख और ससगनी नामक सिक्का चलाया था। ससगनी की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो ये जो ससगनी सिक्का था ये चांदी का एक छोटा सिक्का था जो छह जीतल के बराबर होता था, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक से एक चीज याद रखिएगा कि फिरोज शाह तुगलक को ही दिल्ली सल्तनत का अकबर कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को संस्थापित किया था वो कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बक्सर का युद्ध, ठीक है। और ये हुआ कब था? ये हुआ था सत्रह सौ चौसठ में। और किसके किसके बीच? अंग्रेजों के तरफ से अंग्रेज का जो सेनापति था वो हेक्टर मुनरो था, और इधर से कौन था? मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय के जो संयुक्त सेना थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine कह रहा है नीचे संगठनों की एक सूची दी गई है, सूची के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए क्रांतिकारी गतिविधियों में लिप्त संगठनों का चयन कीजिए। तो देखिए अभिनव भारत इसका एक होगा और एक जो दूसरा होगा वो हो जाएगा अनुशीलन समिति। ये जो दोनों था ये क्रांतिकारियों गतिविधियों में लिप्त संगठन था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, first and second.
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने दलित उद्धार हेतु कठिन संघर्ष किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा Mahatma Gandhi, option number B. Mahatma Gandhi से एक चीज याद रखिएगा कि महात्मा गांधी ने 1932 ईस्वी में हरिजन सेवा संघ की स्थापना किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा लॉर्ड मैकाले, यानी option number D. Lord Macaulay से एक चीज याद रखिएगा कि लॉर्ड मैकाले को ही भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जनक कहा जाता है। लेकिन देखिए अगर आपसे कोई पूछ दिया जाए कि राजभाषा को इंग्लिश के रूप में किसने किया था, ठीक है, तब आंसर हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिक। 1835 में अंग्रेजी को राजभाषा के रूप में बनाया था, ठीक है। लेकिन अंग्रेजी शिक्षा का जनक अगर पूछेगा तब हो जाएगा आंसर लॉर्ड मैकाले। अगला क्वेश्चन है question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि हर्ष के सोने के सिक्के के पृष्ठ भाग पर किसका अंकन है? तो हर्ष के सोने के सिक्के के पृष्ठ भाग पर शिव पार्वती का अंकन है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। हर्ष से एक चीज याद रखिएगा कि हर्ष ने परम माहेश्वर की उपाधि धारण की थी, ठीक है, परम माहेश्वर की उपाधि धारण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है कि शरीयत के अनुसार पूर्व मध्यकालीन भारत में भू राजस्व की अधिकतम मान्य दर क्या थी? तो शरीयत के अनुसार भू राजस्व की अधिकतम मान्य दर जो थी वो था कुल उत्पादन का आधा यानी 50%। और ठीक है, और ये हुआ कब था? अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में सबसे ज्यादा था, उत्पादन का 50% तक हो गया था। ठीक है, अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है कि ऐसा कहा जा सकता है कि फिरोज शाह तुगलक दिल्ली सल्तनत के पतन का कारण बना, क्योंकि क्योंकि उसने क्या किया था, सामंतों को अनुवांशिक बनाने दिया था, मतलब पदों जो था उसको वंशानुगत कर दिया था। मतलब ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। फिरोज शाह तुगलक से एक चीज याद रखिएगा जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि फिरोज शाह तुगलक ने 24 प्रकार के जो टैक्सेस थे उनको समाप्त करके मात्र 4 प्रकार की टैक्सेस को लगाया था। जो टैक्स वो 4 प्रकार का टैक्स वो था कौन कौन, ये भी याद रखिएगा। पहला था खराज, दूसरा उश्र, तीसरा जजिया और चौथा जकात। ये 4 टाइप के मात्र वो टैक्स लगाए थे और बाद बाकी जो रिमेनिंग था 24 वो सबको उन्होंने क्या कर दिया था, खत्म कर दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 15। Question number 15 कह रहा है कि दंत चिकित्सक का दर्पण, तो दंत चिकित्सक का जो दर्पण होता है वो अवतल दर्पण होता है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। गाड़ियों के हेडलाइट में भी अवतल दर्पण का ही यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16। Question number 16 कह रहा है कि फोटोग्राफी कैमरों की जो एफ संख्या होती है वो किसके बराबर होती है? तो एफ संख्या जो होता है वो फोकल दूरी और व्यास के बीच जो रेशियो होता है उसी को कहा जाता है एफ संख्या। मतलब एफ संख्या जो है वो लेंस की फोकस दूरी अपॉन में लेंस का व्यास। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लेंस की फोकल दूरी वो द्वारक के व्यास के अनुपात को दर्शाती है। अगर हम बात मनुष्य नेत्र लेंस की करते हैं तो उसका जो एफ नंबर होता है वो जनरली 8.3 से लेकर 2.1 के बीच होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17। Question number 17 कह रहा है कि द्रवों में पृष्ठ तनाव का कारण क्या है? तो द्रवों में पृष्ठ तनाव का कारण होता है कोहेसिव फोर्स, मतलब ससंजक बल जो उसके अणुओं के मध्य लगते हैं वो। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो इसका सही आंसर हो जाएगा, अणुओं के मध्य ससंजक बल यानी कोहेसिव फोर्स। ठीक है, कोहेसिव फोर्स होता क्या है? एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को ही हम लोग क्या बोलते हैं? कोहेसिव फोर्स। और अगर भिन्न भिन्न पदार्थ होगा तब उसको हम लोग बोलेंगे एडहेसिव फोर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि एक चुंबकीय क्षेत्र विक्षेपित करता है। तो एक चुंबकीय क्षेत्र जो होता है वो अल्फा और बीटा कण विक्षेपित करता है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। लेकिन चुंबकीय क्षेत्र की अगर हम बात करते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र में अल्फा कणों का जो विक्षेपण होता है वो बीटा कणों की अपेक्षा में अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि पास की और दूर की वस्तुओं को देखने के लिए मानव आंखों की अनुकूलन की विशेषता को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सामंजस्य यानी एकोमोडेशन। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि गर्म शीशे को धीमे धीमे ठंडा करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो एनीलिंग कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये ऐसा किया क्यों जाता है? क्योंकि एनीलिंग जो होता है उससे धातु में तन्यता का गुण आता है और इससे क्या होता है, जो मशीनीकरण प्रोसेस होता है, मशीनिंग प्रोसेस होता है, उसमें सुधार आता है, उसको ज़्यादा ईजी हो जाता है। ठीक है, एनीलिंग होता क्या है, किसी धातु को एक विशेष तापमान तक गर्म करके धीरे धीरे भट्टियों में ठंडा करने की प्रक्रिया को ही हम लोग क्या बोलते हैं, एनीलिंग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि सूत्री विभाजन के बीच किस अवस्था में गुणसूत्र विपरीत विपरीत ध्रुवों की ओर गति करते हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एनाफेज, यानी option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 है ग्रीन हाउस प्रभाव किस गैस के एकत्र होने से होगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा CO2, यानी ऑप्शन नंबर बी। जो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड होता है मतलब CO2, वो गैस वायुमंडल में सबसे महत्वपूर्ण ग्रीन हाउस गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है मानव शरीर का कौन सा अंग टाइफाइड के मुख्य रूप से प्रभावित होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आंत, ऑप्शन नंबर डी। टाइफाइड जो रोग होता है उसको मियादी बुखार भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मियादी बुखार कहा जाता है। ठीक है, टाइफाइड रोग जो होता है वो साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया के नाम से होता है। ठीक है, साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया से जो संक्रमित भोजन या पानी होता है उसी के द्वारा टाइफाइड रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है कि मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? तो जो मानव मस्तिष्क होता है वो 1350 ग्राम का होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। मानव मस्तिष्क से याद रखिएगा, मानव मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, एक होता है अग्र मस्तिष्क, एक होता है मध्य मस्तिष्क और एक होता है पश्च मस्तिष्क।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है हर्बेरियम क्या है? तो हर्बेरियम जो होता है वो सूखे रूप में जड़ी बूटियों का संग्रह होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है कि उष्मा द्वारा तत्काल नष्ट हो जाने वाला विटामिन कौन है? तो ये विटामिन सी है। तो विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है एस्कॉर्बिक एसिड। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, जब हम लोग खाना भी पकाते हैं तो खाना पकाने के दौरान जो होता है वो विटामिन सी ही सर्वाधिक मात्रा में नष्ट होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty seven. Question number twenty seven कह रहा है कि हमारे शरीर में त्वचा की सतह के नीचे मौजूद वसा किसके विरुद्ध अवरोधक अवरोधक का कार्य करती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शरीर से उष्मा की क्षति के विरुद्ध। ठीक है, और त्वचा से एक चीज याद रखिएगा कि त्वचा करता क्या है? त्वचा जो होता है हमारी बाहरी आघात से शरीर की रक्षा करता है। और त्वचा का जो बाह्य आवरण होता है, मतलब बाहर वाला जो आउटर मोस्ट पार्ट होता है, उसको क्या कहते हैं? एपिडर्मिक्स कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty eight. Question number twenty eight कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण की लगभग उल्टी प्रक्रिया है। तो प्रकाश संश्लेषण की लगभग उल्टी प्रक्रिया हो जाएगी लकड़ी का जलना। क्यों? क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, सी ओ टू इनहेल होता है और ओ टू जो होता है वो बाहर निकलता है, मतलब सी ओ टू लेता है और ओ टू छोड़ता है। और लकड़ी का जलना में क्या होता है, ओ टू लेता है और सी ओ टू छोड़ता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B. Next question है question number twenty nine. Question number twenty nine कह रहा है कभी कभी यह देखा गया है कि जब हम किसी शीशे के बर्तन में गर्म दूध या जल डालते हैं तो वो चटक जाता है। इसका क्या कारण है? इसका कारण यही है कि खौलते हुए जो द्रव होता है उसका दाब जो होता है वो अधिक दाब उत्पन्न होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा, खौलते हुए द्रव अधिक दाब उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty. Question number thirty कह रहा है कि किस प्रक्रम द्वारा कच्चे तेल से गैसोलीन प्राप्त किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा प्रभाजी आसवन विधि के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ये जो प्रभाजी आसवन विधि होता है वो किस पे काम करता है? क्वथनांक में जो डिफरेंस होता है उस पे काम करता है। मतलब क्वथनांकों में अधिक अंतर वाले जो पदार्थ से बने मिश्रण होते हैं उसको अलग करने के लिए प्रभाजी आसवन विधि का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है कि जिप्सम के इस्तेमाल की सलाह मुख्य रूप से ऐसी मृदाओं के लिए दी जाती है जो क्या होती है, तो जो क्षारीय होती है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। जिप्सम के प्रयोग से क्या होता है कि मिट्टी की लवणता एवं क्षारीयता की मात्रा समाप्त हो जाती है। और अगर बात ये क्वेश्चन आपसे उल्टा पूछ दे कि मिट्टी की जो अम्लीयता होती है, अम्लीयता को दूर करने के लिए किसका यूज किया जाएगा, क्षारीय को तो दूर करने के लिए जिप्सम का यूज किया जाएगा, और अम्लीयता को दूर करने के लिए अगर पूछ दिया जाए तो चूना पत्थर का यूज किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि मैग्नीशियम का दूध रासायनिक तौर पर निम्नलिखित में से कौन है? तो मैग्नीशियम का दूध किसको कहा जाता है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यानी एम जी ओ एच का होल टू, ठीक है। और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को क्यों मैग्नीशियम का दूध कहा जाता है? क्योंकि जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है वो जल में घुलकर दूध जैसा रंग का हो जाता है, इसीलिए उसको क्या बोला जाता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशियम कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि कैल्शियम कार्बाइड पर जल डालने से क्या बनता है? तो कैल्शियम कार्बाइड पर जब जल डालेंगे मतलब C S C two plus two H two O, तो क्या बनेगा? सी ए ओ एच का होल टू और plus C two H two. और सी टू एच टू है क्या? C two H two acetylene है, यानी इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C acetylene. Acetylene से एक चीज़ आप लोगों को याद होगा कि एसिटिलीन का प्रयोग जो होता है वो कृत्रिम रूप से फलों को पकाने के लिए किया जाता है, या फिर गैस वेल्डिंग में भी एसिटिलीन का ही प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित कीजिए तथा सूचियों के निये दिए गए कूटों का प्रयोग करते हुए सही उत्तर दीजिए। तो देखिए कार्बन कार्बाइड जो है, अगर हम बात करते हैं, ठीक है, इसमें अगर हम बात करते हैं सिलिकॉन कार्बाइड की, तो सिलिकॉन कार्बाइड किससे जाके मिलेगा? कृत्रिम हीरा से मिलेगा। कार्बन तंतु की बात करते हैं तो वो वायुयान से मिलेगा। कार्बन डाइऑक्साइड की बात करते हैं तो किससे? प्रकाश संश्लेषण से। और डाई क्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन की बात करते हैं तो ये प्रशीतक यानी कूलेंट से, हम इसको कूलेंट बोलते हैं, ठीक है। तो ये मैच हो गया इसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है कि पार्थिव ग्रह कौन से हैं? तो पार्थिव ग्रह कौन सा है? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। पार्थिव ग्रह से एक चीज याद रखिएगा कि पार्थिव ग्रह को आंतरिक ग्रह भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है कि समानता पूरे ग्रह पर लगभग समान रात और दिन को क्या कहते हैं? तो दिन को क्या कहते हैं? इक्विनॉक्स यानी विषुव कहते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि जब सूर्य की किरणें सीधे विषुवत रेखा पर पड़ती है तो पूरे पृथ्वी पर दिन और रात जो होता है एक समान, मतलब कहने का सिंपल सा मतलब है कि बारह बारह घंटे, बारह घंटे का दिन, बारह घंटे का रात हो जाएगा। और इस स्थिति को क्या कहेंगे? इक्विनॉक्स कहेंगे या विषुव कहेंगे। और ये स्थिति होता कब है? इक्कीस मार्च को और तेईस सितंबर को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है कि उन महाद्वीपों का नाम बताइए जो एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब बनाते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका को एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये एक दूसरे के पार्श्व विस्थापित होते हैं, ठीक है।
अब एक चीज और याद रखिएगा अफ्रीका महाद्वीप से कि हमें अफ्रीका महाद्वीप को अभी पिछड़े पड़ के कारण क्या कहा जाता है? अंध महाद्वीप भी कहा जाता है। साथ ही साथ इसको क्या कहा जाता है? भविष्य का महाद्वीप भी कहा जाता है अफ्रीका महाद्वीप को। दक्षिण अमेरिका की अगर हम बात करते हैं तो दक्षिण अमेरिका को क्या बोला जाता है? पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है कि कोरल रीफ या जीवाश्म पट्टी प्रायः कहाँ पाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कर्क रेखा व मकर रेखा के बीच तटीय क्षेत्रों में पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है कि सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत क्या है? तो सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत जो है वो क्या है? भूमि है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए, पृथ्वी की पपड़ी के वियोजन व विघटन द्वारा अपरदन के फलस्वरूप सागरों की लवणता में क्या होती है? वृद्धि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty. Question number forty कह रहा है टाइफून नामक चक्रवात निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अधिक प्रभावित होता है टाइफून से? तो टाइफून से सबसे ज्यादा अधिक प्रभावित होता है एशिया का क्षेत्र, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। टाइफून से एक और चीज याद रखिएगा, टाइफून जो है वो कम दबाव वाला तूफान है, ठीक है, और जो समुद्रों के गर्म इलाकों में उत्पन्न होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty one. Question number forty one कह रहा है एंटीसोल क्या है? तो एंटीसोल जो है वो क्या है? जलोढ़ मिट्टी है। देखिए जलोढ़ मिट्टी को हम लोग दो टाइप में बांटते हैं, एक नवीन जलोढ़ मिट्टी, एक पुरानी जलोढ़ मिट्टी। तो जो नवीन जलोढ़ मिट्टी होती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? खादर, और उसी को हम लोग बोलते हैं एंटीसोल। और एक जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? बांगर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty two. Question number forty two कह रहा है कौन सी मिट्टी गीली होने पर फैलती है तथा शुष्क होने पर इस पे दरारें पड़ जाती हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी काली मिट्टी। काली मिट्टी से एक चीज याद रखिएगा, इसको रेगुर मिट्टी या कपासी मिट्टी भी बोला जाता है, ठीक है। और सूखने पर इसमें क्या होता है? खुद ब खुद दरार पड़ जाता है। इसी गुण के कारण काली मिट्टी को क्या कहा जाता है? स्वतः जुताई वाली भी मिट्टी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty three. Question number forty three कह रहा है कि किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? तो इसका जो सही आंसर होगा, दिए गए ऑप्शन में नागालैंड नहीं है, असम नहीं जुड़ा है, मणिपुर नहीं है, अरुणाचल प्रदेश जो है वो किससे? चीन की सीमा से जुड़ी हुई है। चीन की सीमा से कौन कौन सा राज्य जुड़ा हुआ है ये भी देख लीजिए। एक है हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। और अगर केंद्र शासित प्रदेश की बात करते हैं तो अभी जो नया केंद्र शासित प्रदेश बना है लद्दाख, वो भी किससे, उसकी सीमा भी चीन के साथ लगती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty four. Question number forty four कह रहा है कि भारत में वर्षा किस कारण से नहीं होती है? तो भारत में प्रति चक्रवात के कारण वर्षा नहीं होती है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। प्रति चक्रवातीय दशाओं के कारण मौसम जो होता है वो ठंड एवं शुष्क होने लगता है और इसी के कारण क्या होता है, वर्षा नहीं होती है या कम होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि भारत के भौगोलिक मानचित्र कौन तैयार करता है? तो भारत का जो भौगोलिक मानचित्र है वो भारतीय सर्वेक्षण विभाग के द्वारा तैयार किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारतीय सर्वेक्षण विभाग के द्वारा तैयार किया जाता है। ठीक है, भारतीय सर्वेक्षण विभाग की अगर हम बात करते हैं तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग का गठन सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था और इसका मुख-, इसका जो मुख्यालय है वो देहरादून में है। ठीक है, कहाँ है भारतीय सर्वेक्षण विभाग का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? देहरादून में है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि भारत में वन क्षेत्र की स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार कुल वन एवं वृक्षावरण क्षेत्र का कितना प्रतिशत क्षेत्र का प्रतिशत है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 24.56% यानी ऑप्शन नंबर बी। और कुल वन का अगर क्षेत्रफल पूछेगा तब हो जाएगा 80.73 मिलियन हेक्टेयर। ठीक है, अगर हम पर्यावरण की दृष्टि से देखें तो कुल भूभाग का 1/3 भाग यानी 33% भाग पे वन होना जरूरी होता है। ठीक है, अब विश्व में सर्वाधिक सघन वन वाला क्षेत्र कौन है? अमेजन वन है, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं? पृथ्वी का फेफड़ा भी कहते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 47। आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को ये हमारा वीडियो कैसा लग रहा है। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि नीचे दिए गए नदियों की जोड़ियों में कौन सी नदियां भारत के दक्षिणी भाग में बहती हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कावेरी और गोदावरी। ठीक है, गोदावरी से एक चीज याद रखिएगा, गोदावरी को क्या बोला जाता है? दक्षिण का गंगा भी कहा जाता है। और कावेरी को क्या कहा जाता है? दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है गैडी नृत्य कहाँ का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये छत्तीसगढ़ का है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि सभी प्रकार के मिट्टी के गठन का ब्लैंक मूलभूत सामग्री क्या है? तो क्या है? चट्टान है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि भारत के किस राज्य में गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश। ठीक है, अब उत्तर प्रदेश में ही गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन भी होता है। और पूरे विश्व में अगर पूछा जाए तो विश्व में क्यूबा को बोला जाता है बाउल ऑफ शुगर, मतलब चीनी का कटोरा। ठीक है, एक चीज और याद रखिएगा कि भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान भी कहाँ स्थित है? लखनऊ में ही स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि संविधान सभा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो इसका वह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं था, बिल्कुल सही है। प्रत्यक्ष निर्वाचन से प्रभावित हुआ, ये गलत है। क्यों? क्योंकि जो संविधान सभा का जो गठन हुआ था वो राज्यों की विधानसभा की निर्वाचक मंडल द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा किया गया था। फिर तीसरा है संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव आबादी के आधार पर हुआ था, बिल्कुल सही है, 10 लाख आबादी पर हुआ था।
अब वह कई समितियों के माध्यम से कार्य करता था, ये भी बिल्कुल सही है। प्रारूप समिति, ये सब आप लोग बहुत समितियां सुने होंगे नाम, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक, तीन और चार। तो एक और तीन और चार है ऑप्शन नंबर सी में, तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी अनुच्छेद 25। अनुच्छेद 25 कहता क्या है कि सभी भारतीय नागरिकों को अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग चलाया जा सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अनुच्छेद 61, ठीक है। और ये लिया कहाँ से गया है? यूएसए से लिया गया है, ठीक है। महाभियोग से एक चीज याद रखिएगा कि महाभियोग प्रस्ताव लाने से पहले 14 दिन पहले राष्ट्रपति को इसकी लिखित सूचना दिया जाना होगा, ठीक है। अब महाभियोग प्रस्ताव संसद के जिस भी सदन में लाया जाएगा उस सदन के 1/4 सदस्यों का समर्थन महाभियोग प्रस्ताव लाने हेतु अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि निम्नलिखित स्थितियों में से किनमें से संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जा सकती है। तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए संविधान में संशोधन के लिए तो बुलाया ही नहीं जा सकता संयुक्त अधिवेशन। संयुक्त अधिवेशन जो होता है वो संविधान संशोधन विधेयक, धन विधेयक, ये सारे चीज़ों पे नहीं बुलाया जाता है, ठीक है। जब कोई विधेयक एक सदन द्वारा पारित किए जाने के बाद दूसरे में छह महीने से अधिक से विचाराधीन पड़ा हो तो बुला सकता है। जब दोनों सदनों के बीच विधेयक में किए जाने वाले संशोधनों को लेकर असहमति हो तो भी बुलाया जा सकता है। और जब किसी विधेयक को एक सदन ने पारित मगर दूसरे ने अस्वीकृत किया तो भी बुलाया जा सकता है। सिर्फ और सिर्फ सेकंड वाले मतलब फर्स्ट वाले कंडीशन में नहीं बुलाया जा सकता है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ वाले कंडीशन में बुलाया जा सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। एक चीज और याद रखिएगा, संयुक्त अधिवेशन है जो अनुच्छेद 108 के अंतर्गत बुलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है किस प्रकार की शासन प्रणाली में शक्तियों का विभाजन एक महत्वपूर्ण विशेषता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संघीय प्रणाली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि भारत में चुनाव नियमों के अनुसार किसी भी चुनाव क्षेत्र में चुनाव प्रचार जो होगा वो समय से 48 घंटे पूर्व समाप्त हो जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। निर्वाचन आयोग की अगर हम बात करते हैं तो निर्वाचन आयोग का जो गठन है वो अनुच्छेद 324 पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है निम्न में से कौन पंचायती राज से संबंधित है। तो देखिए अगर हम बात शाह आयोग की करते हैं तो शाह आयोग जो है वो किससे है, काला धन पर एसआईटी कमेटी जो बनाया गया था उससे रिलेटेड है। नानावती आयोग की बात करते हैं तो ये गोधरा कांड से संबंधित है। बलवंत राय मेहता समिति की अगर बात करते हैं तो ये पंचायती राज से संबंधित है और इन्होंने जो था वो 1957 में अपना रिपोर्ट सौंपा था और इसी ने त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था की सिफारिश की थी। तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है कि त्रिस्तरीय पंचायती राज की सिफारिश किसने की थी, तो यही बलवंत राय मेहता समिति ने किया था। मतलब ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद, ठीक है। और लास्ट ऑप्शन जो है लिब्राहन आयोग, ये जो था वो अयोध्या में विवादित जो ढांचा था बाबरी मस्जिद को गिराने को लेकर ये आयोग का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु लघु संविधान यानी मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बयालीसवां संविधान संशोधन, और कब? उन्नीस सौ छिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि गांधी ने हिंद स्वराज कब लिखा था? तो ये 1908 में लिखे थे और 1909 में प्रकाशित हुआ था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि संविधान के किस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता मतलब छुआछूत का उन्मूलन किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी अनुच्छेद सेवनटीन, सत्रह, ठीक है। अनुच्छेद 14 की अगर बात करते हैं तो अनुच्छेद 14 के तहत क्या है? विधि के समक्ष समता का प्रावधान है। अनुच्छेद 21 की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लेख है। और अनुच्छेद 19 के तो आप लोग भली भांति परिचित होंगे कि इसमें क्या है, छह तरह की स्वतंत्रता का प्रावधान है, जैसे बोलने की स्वतंत्रता, किसी भी स्थान में रोजगार करने की स्वतंत्रता, कहीं भी बसने की स्वतंत्रता, ये सारी स्वतंत्रता का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 है कि भारत में प्रतिवर्ष सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा 15 जनवरी। तो इस ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। ये जनरली जो फील्ड मार्शल थे के एम करियप्पा, उनके सम्मान में ये मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि उर्वरकों के रूप में कौन सा कैल्शियम लवण प्रयुक्त होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा calcium sulphate, option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 63, अमोनियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र। तो अमोनियम नाइट्रेट का क्या होता है? N H four N O three, यानी option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 64 कि लेखन पेंसिल में है क्या है? ग्रेफाइट है। और ग्रेफाइट से एक चीज याद रखिएगा कि ग्रेफाइट जो होता है वो क्या है? कार्बन का एक अपरूप है जो विद्युत का सुचालक होता है। ग्रेफाइट इतना चिकना होता है कि इसका प्रयोग हम लोग भारी मशीन को में स्नेहक के रूप में भी प्रयुक्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, धातु के ऑक्साइड प्राय होते हैं। तो इसका जो सही अधातु का पूछ रहा है, अधातु के ऑक्साइड प्राय क्या होते हैं? तो ये अम्लीय होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और अगर धातु, यहाँ अधातु का पूछ रहा है, अगर धातु का पूछ दे तो धातु का जो ऑक्साइड होता है वो क्या होता है? क्षारीय होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 66। Question number 66 कह रहा है कि निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु क्या है। तो यहाँ ऑप्शन देखिए क्या क्या दिया हुआ है। यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है एल्युमिनियम, तो एल्युमिनियम का कितना होता है, एल्युमिनियम का होता है परमाणु भार 27। तांबा, तांबा का कितना होता है 63.5। चांदी, चांदी का कितना होता है 108। और यूरेनियम का कितना होता है 238। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, option number D uranium. Next question है question number 67। Question number 67 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लेड का चिन्ह है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पीबी, ठीक है। और ये इसे किसके है, इसका जो लैटिन नेम है प्लम्बम, उसके आधार पर इसका नाम रखा गया है, ठीक है। के की अगर बात करते हैं तो के होता है पोटेशियम, ए यू होता है सोना और एन ए होता है सोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68, कह रहा है वित्त ही शासन है, यह कथन किसका है। तो वित्त ही शासन है ये लॉर्ड जॉर्ज का कथन है, जो कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, जेबी डनलप किस खोज के लिए जाने जाते हैं। तो इनको रबर टायर के खोज के लिए जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, फॉरबिडन वर्सेज के लेखक कौन है। तो फॉरबिडन वर्सेज के लेखक कौन है, डी एच लॉरेंस। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, रेडियम की खोज किसने की थी। तो रेडियम की खोज किए थे मैरी क्यूरी। मैरी क्यूरी से याद रखिएगा कि मैरी क्यूरी को दो बार नोबेल पुरस्कार मिला है, एक बार 1903 में और दूसरे बार 1911 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72। 72 कह रहा है कि विदेशों में काम कर रहे भारतीयों की आय क्या है, भारत के निवल देशीय उत्पाद का अंश है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत के निवल देशीय उत्पाद का अंश है, ठीक है। जीएनपी में जो देशवासियों द्वारा प्राप्त आय जो होता है उसको जोड़ा जाता है और देश के अंदर विदेशियों द्वारा जो उत्पादित आय होता है उसको जीडीपी में घटा दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि मंदी क्या है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वस्तुओं की पर्याप्त मांग न होने के कारण उत्पाद तथा रोजगार में कटौती जो होता है वही मंदी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि बैंकों ने अपने रोकड़ शेष और कुल परिसंपत्तियों के मध्य एक निश्चित अनुपात रखना पड़ता है, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं क्या, एसएलआर, यानी option number B security liquidity ratio बोलते हैं, मतलब समधिक तरलता अनुपात बोलते हैं। और जो हमारा आरबीआई का जो मौद्रिक नीति होता है, मतलब जो मई 2020 में जो आरबीआई का बायलैटरल पॉलिसी आया था, उसमें जो एसएलआर है, मतलब सैचुरिटी लिक्विडिटी रेशियो जो था वो कितना था, 18% निर्धारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि मुद्रा का निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य कार्य है। तो मुद्रा का इसमें जो दिए गए ऑप्शन के अनुसार स्थगित भुगतान का जो मानक है वो सही कार्य मुख्य कार्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही आंसर होगा। देखिए मुद्रा के बहुत सारे काम होते हैं, जैसे विनिमय का माध्यम होता है, खाते की एक इकाई होती है, मूल्य का मापन होता है, स्थगित भुगतान का मानक होता है। और मेन काम उसका क्या होता है, जो विनिमय का मात्रक होता है वही उसका मेन काम होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 76। Question number 76 कह रहा है कि निम्नलिखित करों में से कौन सा कर संघ द्वारा लगाया तथा वसूला जाता है किंतु संघ तथा राज्यों में बांटा जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कृषि आय के अतिरिक्त अन्य आय पर कर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 77। Question number 77 कह रहा है कि पूर्ण स्पर्धा में कीमत ग्रहीता कौन होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फर्म होता है। ऐसा बाजार जिसमें सभी एक विक्रेता को दूसरे विक्रेताओं के मुकाबले कोई विशेष लाभ नहीं होता उसी को क्या बोला जाता है? पूर्ण स्पर्धा बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, निम्नलिखित में से कौन सा समिति गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तेंदुलकर समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 79। Question number 79 कह रहा है कि गेहूं का समर्थन मूल्य प्रदान करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा एक निश्चित सीमा के लिए अधिक मूल्य गिरने से रोकना, ये बिल्कुल सही है। उपभोक्ता के हितों की रक्षा करना, ये भी बिल्कुल सही है। अन्य देशों को कम मूल्य पर गेहूं को निर्यात करना, ये गलत है। ए और बी दोनों सही, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 80। Question number 80 कह रहा है कि जैसे ही कोई अर्थव्यवस्था विकसित होती है तो राष्ट्रीय उत्पाद में कृषि का हिस्सा गिर जाता है, एकदम सही बात है। उद्योग का हिस्सा घट जाता है, ये गलत बात है। और कृषि में नियोजित व्यक्तियों की संख्या में कमी आ जाती है, सही बात है। मतलब ए और सी दोनों सही है। तो 80 का जो आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये था आज का हमारा वीडियो। आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। और ये जो प्रैक्टिस है डेली बेसिस पे चलाया जा रहा है वो सही है। बहुत सारे लोगों का जो क्यूरीज आ रहा था कि सर ये चीज़ डेली करिए, तो डेली हाँ बिल्कुल ये आप लोगों को डेली सेट प्रोवाइड किया जा रहा है। पहले आप इसका pdf ग्रुप से डाउनलोड कर लीजिएगा और उसके बाद खुद से अटैम्प्ट कीजिएगा और फिर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है। चलिए, thanks for watching.